राम राम भाइयों। भाइयों, लसोड़ा गोंदा में जो बरसात के दिनों में सबसे बड़ी समस्या आती है, तने में फुटान निकलती है, नई नई टहनियाँ निकलनी शुरू हो जाती है और उन टहनियों की स्पीड भी इतनी ज़्यादा होती है कि वो फटाफट पाँच सात दिन में ही काफ़ी बड़ी हो जाती है। अपन उनको हटाते हैं फिर बढ़ जाती है, हटाते हैं फिर बढ़ जाती है। ये एक गोंदा की सबसे बड़ी समस्या है। तो कईयों के दिमाग में ये होता है, मेरे पास कई कमेंट भी आए, कईयों ने फ़ोन करके भी पूछा, ये एक बहुत बड़ी समस्या है, तो इनका क्या करें, इनको हटाएं या नहीं हटाएं। तो उसी के बारे में मैं आपको बताता हूँ। दूसरा एक इसमें जो तना ख़राब होने की समस्या आती है, उसका मैं अभी तो बरसात का मौसम ख़त्म हुआ है तो उसका समाधान अक्टूबर में करना होता है, जो मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा। फुटान निकलती है तने के चारों ओर, जैसे मैं आपको तना बता रहा हूँ, जैसे कि ये पेड़ है तो इसमें क्या होता है, यहाँ से नीचे से ज़मीन में से आ, शूटर निकलते हैं, जिनको शूटर बोलते हैं अपन। तो वो इतनी स्पीड से बढ़ते हैं कि फटाफट ही उनको हटा दिया और पाँच सात दिन बाद में, दस दिन बाद में देखेंगे तो वही तीन से चार फीट का फिर से अपन को तैयार मिलेगा निकला हुआ। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। इसके लिए अपन को क्या करना है कि विशेषकर ध्यान रखना है बरसात के मौसम में, ये ज़्यादा समस्या बरसात के मौसम में ही आती है। तो इसमें सबसे बड़ी समस्या यही होती है। इसके लिए अपन को क्या करना है, जैसे ये टहनियाँ निकलती है इनको हटाते रहो भाई, ज़्यादा बढ़ने मत दो। ये तो क्या है, ये जितनी मतलब ज़्यादा निकलती है उतना ही तना ख़राब होने का डर रहता है और पेड़ की ग्रोथ को कम करती है। तने की बीमारियां इनकी वजह से ज़्यादा बढ़ जाती है। और गोंदा में और कोई बीमारी नहीं आती, मतलब हर कोई एक ही जो तना ख़राब होने की समस्या है इसी से परेशान रहता है। तो इसका मेन कारण तो यही स्टार्ट होता है कि जो नीचे से शूटर निकलते हैं उनको अपन नहीं हटाते हैं या उनका समाधान नहीं हो पाता, तब तने में बीमारी आती है। इसके अलावा तो गोंदा वैसे ही स्वस्थ पेड़ है, किसी प्रकार की इसमें कोई समस्या नहीं आती। तो इसके लिए विशेष यही ध्यान रखना है कि बरसात के दिनों में, और मौसम में कम आती है, इतनी नहीं आती, बरसात के दिनों में ये जैसे ही निकले इनको काट दो, मतलब इनको बढ़ने मत दो, क्योंकि ये नहीं बढ़ेगी तो पेड़ के जो भी पोषक तत्व है, जो भी पेड़ की खुराक है, वो सारी पेड़ में रहेगी, तने में रहेगी, तो उससे तने में किसी प्रकार का कोई रोग नहीं आता। और जितने ज़्यादा शूटर पनपेंगे उतना ही तना कमज़ोर होता जाएगा और तने में रोग आ जाते हैं। तो ये सबसे मेन बरसात के दिनों में यही रोग होता है इसमें। इसका समाधान सबसे बढ़िया फ्री का समाधान है, किसी प्रकार का कोई स्प्रे नहीं करना, कोई कुछ ही नहीं करना, खाली यही समाधान है। और जो तने का है वो मैं अगला वीडियो जिसका अक्टूबर में अपन को समाधान करना होता है वो मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा। ठीक है भाइयों।